नमस्कार दोस्तों, इंडियन मनी डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Fayaz. जापान आज विश्व के सबसे ताकतवर देशों में से एक माना जाता है। जापान में अगर बात करें फॉरेस्ट कवर भी, तो वो भी जापान का 69% जमीन को कवर करता है। बात करें अगर जापान की लाइफ एक्सपेक्टेंसी की, तो वो भी लगभग दूसरी सबसे ज्यादा है पूरे विश्व में। जापान आज एक ऐसा मुल्क बनकर सामने आया है जिसके किसी भी तरह के कोई भी मतभेद नहीं है, मनमुटाव नहीं है किसी भी अन्य मुल्क से। तो कैसे अचानक एक मुल्क जो कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर तक इतना ज्यादा स्ट्रगल कर रहा था, वो आज इतना ज्यादा ताकतवर मुल्क बनकर सामने आया है? वो इसीलिए क्योंकि मे बी जापान अपने मनी मैटर्स और फाइनेंसेस को लेकर बहुत ज्यादा अच्छा साबित हो रहा है। और इसका बड़ा कारण है जापान का सबसे अच्छा सेविंग मेथोडोलॉजी, जिसका नाम है kakeibo method. अब kakeibo method क्या है? kakeibo method के बारे में आपने बहुत सारी वीडियोस ऑलरेडी देखे होंगे, लेकिन आज का वीडियो में मैं बहुत ही आपको संक्षेप में बताने की कोशिश करूंगा कि ये मेथड एक्चुअली क्या है। तो इसके ऊपर बेसिकली हम लोग इस वीडियो को दो भागों में बनाएंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि kakeibo method है क्या चीज, इसके अंदर के प्रिंसिपल्स क्या क्या हैं, और दूसरा मेथड मैं बताऊंगा आपको कि इसके अंदर की क्या क्या स्ट्रेटेजीज इन्वॉल्व है, जिस वजह से आप इसको ना सिर्फ अपने पैसे बचाने में इस्तेमाल कर पाएंगे, बल्कि अपने पैसे से बढ़ाने में भी आपको kakeibo method बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के सीधा पॉइंट पर आते हैं। सबसे पहले तो समझते हैं कि ये मेथड आया कहां से। ये मेथड आया है जापान की सबसे पहली फीमेल जर्नलिस्ट हनी मोटोको के पास से। उन्होंने लगभग 1904 में इस मेथड का इन्वेंशन किया था। इस मेथड के अंतर्गत बेसिकली आपको किसी भी तरह के सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं है। आपको टैली और एक्सेल वगैरह अगर आप नहीं भी जानते हैं तो कोई बात नहीं, आपके पास होना चाहिए बस एक नोटपैड, एक पेन और एक दृढ़ निश्चय और संकल्प कि हाँ भैया मुझे अपने पैसे बचाने हैं। बेसिकली इस तरह के मेथड में आपको अपने आप से कुछ सवाल पूछने होते हैं किसी भी तरह के नए एक्सपेंस को करने से पहले। अब वो कौन-कौन से सवाल हैं, चलिए एक-एक करके उसके ऊपर नजर डालते हैं। सबसे पहला सवाल आपको अपने आप से यह पूछना है कि कैन आई अफोर्ड इट। किसी भी नई चीज को खरीदने से पहले आपको अपने आप से यह पूछना चाहिए कि क्या मैं ये चीज अफोर्ड कर सकता हूं, क्या मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं इस चीज को खरीद सकूं, या फिर मुझे इस चीज को खरीदने के लिए किसी भी तरह का लोन लेना पड़ेगा। एग्जाम्पल के तौर पर घर हो गया, गाड़ी हो गई, या फिर आजकल हम लोग बहुत सारी छोटी-छोटी शॉपिंग करते हैं तो ई एम आईज पर लेते हैं। तो इस तरह के किसी भी ऑप्शन को चुनने से पहले आपको सवाल ये पूछना चाहिए कि क्या मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं इस चीज को अफोर्ड कर सकूं, या फिर मुझे इसके लिए लोन लेना पड़ेगा। जो ले आता है हमें अपने अगले सवाल की तरफ, जो है कि do I really need this item. मेरा मतलब यह है कि क्या हमें सचमुच इस चीज की जरूरत है। बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग पीयर प्रेशर में आकर दोस्तों की वजह से हम लोग कई बार कुछ चीजें खरीद लेते हैं। जस्ट बिकॉज हमारा दोस्त एक जूता खरीद रहा होता है, इसका मतलब ये नहीं कि हमें भी एक जूते की जरूरत हो। हो सकता है हमारे पास ऑलरेडी बहुत सारे जूते हों, लेकिन क्योंकि हम किसी के साथ बाहर निकले हैं, वो शख्स जूते खरीद रहा है या कपड़े खरीद रहा है, तो उनका देखा देखी हम लोग भी कई बार चीजें खरीद लेते हैं।
जो कि बहुत बार जरूरी नहीं होता है। तो अगला सवाल आपको ये पूछना है कि क्या मुझे सच में इस चीज की जरूरत है या नहीं। उसके बाद एक सवाल आता है कि can I live without this? क्या ये चीज इतनी जरूरी है कि मतलब मैं अगर ये चीज मेरे पास नहीं आएगी तो मतलब मैं मेरे जीने मरने का सवाल आ गया, क्या ये इतना जरूरी है? या फिर कोई ऐसी चीज है कि हाँ यार ये है तो ठीक है, नहीं है तो भी चलेगा। अगर कोई ऐसी सिचुएशन है तो आप लोग कोशिश करें कि उस चीज को ना ही खरीदें, क्योंकि अगर आप उसे खरीदेंगे तो अननेसेसरी आपके खर्चे हो जाएंगे, नहीं तो आप वो पैसे बचा लेंगे। And the money saved is money earned कहते हैं, यानी कि जो पैसा आपने बचा लिया वो पैसा आपने कमा लिया। अगला सवाल आपको ये पूछना चाहिए कि will I actually use this? बहुत बार ऐसे होता है कि हम लोग बहुत सारी चीजें, बहुत सारी सर्विसेज खरीद तो लेते हैं, सब्सक्राइब तो कर लेते हैं, लेकिन हम लोग उसका एक्चुअली में इस्तेमाल नहीं करते। मिसाल के तौर पर जिम मेंबरशिप की बात कर लेते हैं। अभी हम लोग नए साल की तरफ बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि फर्स्ट जनवरी को बहुत सारे लोग जिम ज्वाइन कर लेंगे, बहुत सारे लोग जिम मेंबरशिप ले लेंगे, पर्सनल ट्रेनर की सब्सक्रिप्शन ले लेंगे, लेकिन उन लोग हार्डली एक हफ्ता जिम जाते हैं और उसके बाद उनके पीठ दर्द होता है, ये वो अलग-अलग पेन वगैरह बहाने और स्केड्यूल की वजह से लोग जिम जाना बंद कर देते हैं। लेकिन जिम मेंबरशिप और जिम को इससे कोई मतलब नहीं कि आप आए चाहे ना आए, आपको पहले ही अपने पैसे देने पड़ते हैं। तो instead of paying and then not going to the gym, पैसे दे के जिम ना जाने से बेहतर है कि आप जिम जाओ ही मत। आप सबसे पहले तो अपनी फिटनेस वाली मानसिकता लेकर आओ। आप घर में ही थोड़ा बहुत हल्का फुल्का वर्कआउट करो, थोड़ा बहुत आप सैर करने के लिए निकलो, पहले अपना खान पान ठीक करो। एक बार आप उसकी मानसिकता में आ गए उसके बाद ही आप उस चीज को खरीदो या फिर उस सर्विस को आप खरीदो, इंस्टेड ऑफ मतलब पेइंग इट, है ना। शुरुआत में पे करने से बेहतर है कि आप थोड़ा रुक के इस बात को समझने की कोशिश करें कि मैं इसको कितना हद तक यूज करूंगा। अगर मैं इसको बहुत कम यूज करूंगा तो बेहतर है कि मैं इस चीज की तरफ अपने खर्चा करूं ही ना। अगला सवाल है कि do I have space for this? ये बेसिकली ऐसा सवाल है जो आपको पूछना चाहिए किसी भी तरह का अप्लायंस लेने से पहले, फर्नीचर लेने से पहले या फिर कार खरीदने से पहले। बहुत बार हम लोग जोश में आके तो समझ लेते हैं हाँ भाई अब मेरी सैलरी बढ़ गई है, ऑफिस में मेरा डेजिग्नेशन बड़ा हो गया है, चलो अब बाइक से कार पर शिफ्ट करते हैं। लेकिन उसके पहले अपने आप को ये पूछिए कि भैया क्या तुम्हारे पास वो जगह है अपनी गाड़ी को पार्क करने के लिए? हम लोग आजकल बहुत ही मतलब कंजेस्टेड सोसाइटीज में रहते हैं और हम लोगों के पास अक्सर जगह नहीं होती है अपनी गाड़ियों को पार्क करने की। पार्किंग एक अलग इशू है स्पेशली बड़े-बड़े शहरों में। तो सबसे पहले आपको ये पूछना चाहिए कि भैया मेरे पास जगह है क्या, क्या मेरे घर इतना बड़ा है कि मैं अपने घर के अंदर गाड़ी को खड़ा कर सकूं या अपने रोड पर ही गाड़ी को खड़ा कर सकूं, या फिर क्या मुझे पहले फोकस करना चाहिए अपना एक बड़ा घर खरीदने में जिसके अंदर अपनी खुद की पार्किंग हो, उसके बाद मुझे गाड़ी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ऐसा कुछ सवाल अगर आप अगर अपने आप से पूछेंगे तो यकीनन आप उस गाड़ी लेने के एक्सपेंस को कुछ हद तक पोस्टपोन भी कर लेंगे और आप अपने बड़े गोल की तरफ भी बढ़ेंगे जो कि है आपका घर खरीदना। आखिरी और सबसे जरूरी सवाल जो आपको पूछना है वो ये है कि how will I feel after buying this. इसका मतलब कि मैं इस चीज को खरीदने के बाद या लेने के बाद कैसा महसूस करूंगा और कितने देर तक करूंगा। बहुत बार ऐसा होता है कि हम लोग कोई चीज खरीद लेते हैं लेकिन फिर वो उसका जो एक्साइटमेंट है, जो थ्रिल है, वो थोड़ी देर तक ही रहता है और फिर वो फेड हो जाता है, वो कम हो जाता है, गायब हो जाता है। मिसाल के तौर पर सबसे अच्छा एग्जाम्पल है बच्चों का। बच्चे लोग बहुत सारे खिलौने खरीदते हैं जोश में आके और मतलब शुरुआत के कुछ घंटे उन लोग बहुत इन्वॉल्व होकर खेलते हैं, लेकिन उसके बाद कुछ ही देर बाद उनका इंटरेस्ट उससे चला जाता है, उनका मन उठ जाता है, फिर उन लोग उस खिलौने को कहीं दूसरी तरफ फेंक के तीसरी तरफ ही खेलने चले जाते हैं। तो ऐसा आप मत करिए। बहुत बार हम लोग चीजें खरीद तो लेते हैं ये सोचकर कि हाँ हाँ मतलब इसको लेने के बाद मजा आएगा, लेकिन ये मजा कितने देर तक आएगा? अगर ये मजा बहुत थोड़ी सी देर तक के लिए आने वाला है तो आप कोशिश करें कि उस एक्सपेंस को अवॉइड ही करें और करें ही ना। इंस्टेड ऑफ दैट आप उस पैसे को कहीं और निवेश करिए, अपने बैंक में रखिए या फिर आप किसी म्यूचुअल फंड में निवेश करिए। तो बेसिकली ये होता है kakeibo का मोटा मोटा कॉन्सेप्ट। अब इस वीडियो में मैंने आपको इसके बेसिक प्रिंसिपल्स बताए, बताया कि इसमें आपको क्या क्या चीजें लगेंगी और आपको क्या क्या चीजें मतलब, मतलब क्या क्या प्रिंसिपल्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं। अब इसके दूसरे भाग में मैं आपको बताऊंगा कुछ प्रैक्टिकल टिप्स जो आपके बहुत सारे पैसे बचाने में आपकी मदद करेंगे, और ना सिर्फ पैसे बचाने में बल्कि पैसे बढ़ाने में भी। इसके दूसरे भाग में हम लोग उसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में आके बता सकते हैं। इस वीडियो के पसंद आने पर आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक कर दीजिए। हमारे फेसबुक पेज पर भी आप कमेंट्स छोड़ सकते हैं, हम उन सभी का रिस्पॉन्स जरूर देंगे। और अगर आप Personal Finance और मनी मैटर्स के बारे में और बेहतर जानना चाहते हैं तो आप डाउनलोड कर सकते हैं Financial Freedom App, जिसके ऊपर बहुत सारे अच्छे अच्छे डेडिकेटेड कोर्सेज हैं जो ना सिर्फ आपको पैसे कमाने में बल्कि पैसे बढ़ाने में और उसे निवेश करने में भी आपकी पूरी योगदान और हेल्प करेंगे। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। मेरा नाम है Fayaz और आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।